नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में JSSC lab assistant and jssc pgt chemistry के क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे और साथ में एक प्रकार का ये mock test भी होने वाला है जिसमें आपको कुछ समय दे दूंगा, आप स्वयं से आंसर देने का प्रयास कीजिएगा। तो अपने साथ एक कॉपी और पेन जरूर से रखिएगा, हर एक क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा। साथ में आपका स्कोर क्या हुआ लास्ट में ज़रूर से कमेंट करके बता दीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे, और अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। अगर आपको Chemistry या फिर फिजिक्स का ऑब्जेक्टिव का बुक चाहिए तो नीचे telegram आईडी का लिंक मिल जाएगा, उसमें जाकर के आप मुझसे कंटेक्ट कर सकते हैं, या फिर WhatsApp नंबर भी डिस्क्रिप्शन में मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं आज के पहले प्रश्न पर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक ऑलरेडी हम लोगों ने देख चुका था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन चलिए बनाने का प्रयास कीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, which one is the least reactive in nucleophilic substitution reaction. Nucleophilic substitution reaction में कौन सा आपका लीस्ट रिएक्टिव है ये आपको बताना है, ठीक है। C H three C H two C L, C H two double bond C H C H two C L, option C है देखिए C H two double bond C H C L, option D है देखिए C H three whole three C C L. चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर स्वयं से कॉपी में बनाने का प्रयास कीजिएगा और मैं उसके बाद एक्सप्लेन कर दूंगा। अगर आपका सही होता है तो उसको टिक कीजिएगा, अगर गलत होता है तो क्रॉस कर दीजिएगा, ठीक है। और बाद में आप अपना स्कोर जरूर से बताइएगा। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, इसमें कहा गया है कि nucleophilic substitution reaction, nucleophilic substitution reaction क्या है? कोई न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है और उसमें से कोई एक ग्रुप निकल जाता है और सब्स्टिट्यूशन होता है, तो इस प्रकार के सब्स्टिट्यूशन के रिएक्शन को हम लोग न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कहते हैं। न्यूक्लियोफाइल अर्थात कि पॉजिटिव चार्ज पर अटैक करने वाला, तो पॉजिटिव चार्ज पर कौन अटैक कर सकता है? जो खुद इलेक्ट्रॉन एफिशिएंट होगा, अर्थात कि जिसके पास ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होगा वही इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। तो ऐसे हम लोग को स्पीसीज को इसमें से चार में से ऐसे स्पीसीज को खोजना पड़ेगा जो कि लीस्ट रिएक्टिव होगा। तो एक एक ऑप्शन को यहाँ पे देखते हैं। पहला ऑप्शन को देखते हैं C H three C H two और यहाँ पे सी एल है, सी एल पे लोन पेयर है। तो यहाँ पे देखिए C H two C H three group का जो नेचर होता है वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप का नेचर होता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। तो यहाँ पे सी इलेक्ट्रॉन पहले से मौजूद है, फिर से इसको इलेक्ट्रॉन मिलेगा, अर्थात ये आसानी से इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता है। तो यहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन आसानी से हो सकता है, तो ज़्यादा रिएक्टिव होगा, ठीक है। लेकिन हम लोग का क्वेश्चन में पूछा गया है लीस्ट रिएक्टिव कौन सा होगा, तो ये भी ऑप्शन हम लोग का नहीं होगा। चलिए ऑप्शन बी को देखते हैं। ऑप्शन बी है देखिए सी एच टू, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, सी एच, उसके बाद C H two C L. तो यहाँ पे भी देखिए सी एच टू ग्रुप आ गया, तो इलेक्ट्रॉन डोनेशन का यहाँ पे नेचर रहेगा, तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन रहेगा वो आसानी से डोनेट हो सकते हैं। तो ये भी लीस्ट रिएक्टिव नहीं होने वाला है, तो ये भी ऑप्शन आपका करेक्ट नहीं होगा। ऑप्शन सी को देखते हैं, C H two उसके बाद डबल बॉन्ड सी एच, यहाँ पे सी एल। यहाँ पे देखिए जो लोन पेयर है वो कंजुगेशन में इन्वॉल्व हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कंजुगेशन अगर बनाते हैं तो इस प्रकार इसका कंजुगेशन बनेगा, ठीक है। सी एच टू पर देखिए यहाँ पे माइनस चार्ज आ जाएगा, उसके बाद यहाँ पे सी एच, यहाँ पे जो लोन पेयर आ गया है उसके चलते यहाँ पे डबल बॉन्ड बनेगा और सी एल पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन सी एल के ऊपर में मौजूद है वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट ना होकर के खुद अपने अंदर ही कंजुगेशन में पार्टिसिपेट हो जाएगा, जिसके कारण वो डोनेशन के लिए बहुत कम अवेलेबल होगा, इसीलिए ये सबसे ज़्यादा लीस्ट रिएक्टिव होगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आपने स्वयं से ऑप्शन सी को करेक्ट आंसर चूज किया था तो बहुत अच्छी बात है, उसको करेक्ट टिक कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन को बनाने का प्रयास कीजिए। Question number 22, which of the following is most reactive towards elimination reaction? Elimination reaction की ओर कौन सा मोस्ट रिएक्टिव होगा ये आपको बताना है। ऑप्शन देख लीजिए, R C O O minus, C L minus, N O three minus, R O minus. Elimination reaction मतलब कोई एक स्पीसीज को एलिमिनेट करके उसके जगह पर आ जाना, इसको हम लोग एलिमिनेशन रिएक्शन कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका आर ओ माइनस, ठीक है। आर ओ माइनस को देखेंगे तो इस प्रकार आर का एल्काइल ग्रुप का नेचर होता है इलेक्ट्रॉन डोनेट करने का, इसीलिए मोस्ट रिएक्टिव होगा, ठीक है। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा, option D R O minus ये मोस्ट रिएक्टिव होने वाला है। तो क्वेश्चन नंबर 22 का करेक्ट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलिए बनाने का प्रयास कीजिए। Question number 23, how many other major contributing resonating structure are possible for the following. यहाँ पे एक स्ट्रक्चर दिया गया है, इसमें और कितना रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकता है ये आपको बना, बताना है, ठीक है। तो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना करके आप देख लीजिएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए सबसे पहले आप स्वयं से आंसर देने का प्रयास कीजिएगा, मैं आपको समय देने भूल जा रहा हूँ। तो क्वेश्चन नंबर 23 का बताइए, क्वेश्चन नंबर 23 का करेक्ट आंसर क्या होने वाला है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। यहाँ पे और कितना रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकता है, 3 रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकता है, ठीक है। एक तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, फिर यहाँ उसके आगे यहाँ पे बनेगा, तो इस प्रकार से 3 रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसका पॉसिबल है। तो इसका ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए question number 24, which of the following type of reaction occur when a substituent has got a double bond with evenly distributed pi electron cloud. चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए। ऑप्शन देख लीजिए, electrophilic addition, nucleophilic addition, both A and B, या फिर लास्ट ऑप्शन है नन ऑफ द एबोव।
तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में पूछा गया है कि which of the following reaction occur, कौन सा रिएक्शन यहाँ पे हो सकता है substituent has got double bond with evenly distributed pi electron cloud, अर्थात कि कोई एक सब्स्टिट्यूएंट है जिसमें, जिसमें evenly distributed pi electron cloud है, मान लेते हैं बेंजीन जैसा कोई स्ट्रक्चर होगा, तो इसमें कौन सा रिएक्शन हो सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, ठीक है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रीच हो जाएगा और इलेक्ट्रॉन रीच हो जाएगा इसीलिए जो रिएक्शन प्रोसीड करेगा वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करेगा। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए question number 25, the decreasing order of the stability of the ion. यहाँ पे तीन ऑप्शन दे दिए गए हैं, देखिए तो इसका डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपको सजाना है। केटायन दिए गए हैं और मैंने कहा कि केटायन और फ्री रेडिकल दोनों का डिक्रीजिंग और इंक्रीजिंग ऑर्डर लगभग लगभग एक ही तरह से चलता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए दिया गया है, यहाँ पे ऑप्शन दूसरा यहाँ पे दिया गया है, तीसरा दिया गया है। तो वीडियो को पॉज कीजिए और बताइए इसका करेक्ट ऑर्डर क्या होने वाला है। स्टेबिलिटी ऑर्डर आपको दिखाना है, अर्थात कि जो सबसे ज़्यादा स्टेबल है उसको पहला पोजीशन पे रखना है, उसके बाद सेकेंड वाला को, उसके बाद जो लिस्ट, अ, स्टेबल है उसको सबसे पीछे रखना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन को अगर ध्यानपूर्वक देखेंगे तो पहला ऑप्शन में देखिए यहाँ पे दोनों तरफ सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे, अर्थात कि यहाँ पे प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है, ठीक है, प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है, जो कि, अ, एक तरह से आप कह सकते हैं कि ज़्यादा स्टेबल है, ठीक है। उसके बाद देखिए सेकंड ऑप्शन में यहाँ पे सी एच थ्री है और इधर राइट साइड में O C H three group है, तो यहाँ पे देखिए प्लस एम इफेक्ट आपने पढ़ा होगा, मेसोमेरिक इफेक्ट, तो यहाँ पे देखिए मेसोमेरिक इफेक्ट शो कर रहा है, अर्थात कि ऑप्शन टू है जो है ये सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है, अर्थात कि वन से भी ज़्यादा स्टेबल टू होगा, क्योंकि यहाँ पे mesomeric effect plus M effect show कर रहा है, ठीक है। ऑप्शन थ्री देखिए ये तो, अ, कम स्टेबल होगा कि यहाँ पे C O C S three group है जो कि अपने तरफ इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, अर्थात कि माइनस आई इफेक्ट शो कर रहा है। तो यहाँ से आपको पता चल रहा है कि सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा होगा, दो नंबर वाला सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा। तो कौन सा ऑर्डर हो जाएगा आपका, यहाँ पे देखिए दो नंबर वाला सबसे स्टेबल, उसके बाद एक नंबर, उसके बाद तीन नंबर, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो नंबर क्यों स्टेबल है, प्लस एम इफेक्ट आपने पढ़ा होगा, मेसोमेरिक इफेक्ट, उसके कारण ये ज़्यादा स्टेबल शो कर रहा है। उसके बाद वन क्योंकि ये प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है, उसके बाद सबसे कम क्योंकि ये खुद ही माइनस आई इफेक्ट शो कर रहा है, इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप शो कर रहा है, ठीक है। एक तो पहले से प्लस चार्ज है, फिर से खींचा जा रहा है, फिर से ज़्यादा अनस्टेबल हो जा रहा है, ठीक है। तो इसका स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या होगा, सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा टू, उसके बाद वन, उसके बाद थ्री, ठीक है। तो इस ऑर्डर को थोड़ा सा देख लीजिएगा। आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 26। देखिए क्वेश्चन नंबर 26 है, more stable carbocation is formed during heating of which of the following compound with concentrated H two S O four. Options को देख लीजिए, C H three whole three C O H, option B है देखिए C six H five C H two O H, option C है देखिए C H three whole two C H O H, option D है देखिए C H three C H O H C H two C H. तो बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। Question number 26 important question है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा।
यहाँ पे देखिए पूछा गया है कि carbocation is form, most stable carbocation किसमें फॉर्म होगा, जिसको हम लोग हीट कर रहे हैं concentrated H two S O four के साथ। तो हम लोगों ने कार्बोकेटाइन में पढ़ा था कि जिसमें भी फिनाइल ग्रुप लगा होगा वो ज़्यादा स्टेबल होगा। तो यहाँ पे देखिए ध्यानपूर्वक अगर देखेंगे किसी में भी फिनाइल ग्रुप नहीं लगा हुआ है सिवाय बी के, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। आंख मूंद करके बी ऑप्शन मार के आइएगा, ठीक है। इस प्रकार से मैंने बता दिया था कि कार्बोकेटाइन के केस में कैसे क्या होता है। जैसे कि इधर से मान लेते हैं साइक्लिक ग्रुप या फिर फिनाइल ग्रुप जो भी कहें, यहाँ पे देखिए इस प्रकार से अगर ग्रुप रहेगा तो ये ज़्यादा स्टेबल होगा। उसके बाद अगर मान लेते हैं यहाँ पे दो ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे दो ग्रुप लगा हुआ है, उसके बाद ये स्टेबल होगा, ठीक है। उसके बाद आपका ये वाला स्टेबल होगा, इस प्रकार का अगर बना रहता है इस टाइप से, ठीक है। उसके बाद थ्री डिग्री, उसके बाद टू डिग्री और उसके बाद वन डिग्री, इस प्रकार का स्टेबिलिटी ऑर्डर पर चलता है, ठीक है, कार्बोकेटाइन का। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्यों क्योंकि यहाँ पे देखिए फिनाइल ग्रुप लगा हुआ है, तो सबसे स्टेबल कार्बोकेटाइन ऑप्शन बी ही बनेगा, option B. Arrange the following carbocations in order of the stability. फिर से देखिए स्टेबिलिटी ऑर्डर का ये क्वेश्चन है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी प्रकार का क्वेश्चन आपके आने वाले परीक्षा में बनने वाले हैं, ठीक है। देखिए पहले दिया है गया है बेंजाइल, उसके बाद दिया गया है एलाइल, उसके बाद दिया गया है मिथाइल, उसके बाद दिया गया है विनाइल। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सबसे ज़्यादा स्टेबल आपका होने वाला है। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा वन, उसके बाद टू, उसके बाद थ्री, उसके बाद फोर। क्यों ऐसा होगा? यहाँ पे देखिए बेंजाइल लगा हुआ है, बेंजाइल में दो तरफ से आप स्टेबिलिटी ऑर्डर को सोच सकते हैं। एक तो रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड होगा, जिसमें जैसे कि आप बेंजाइल का स्ट्रक्चर किस प्रकार से बनाते हैं, इस प्रकार का बेंजाइल होता है, ठीक है, ऊपर में सी एच टू ग्रुप और यहाँ पे प्लस रहता है, कार्बोकेटाइन कहा गया है प्लस। तो इसमें लगभग लगभग कितना आपका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकता है, इधर एक बार जाएगा, यहाँ पे एक बार आएगा, मतलब यहाँ पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पॉजिटिव चार्ज, एक बार यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, तो चार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपको बेंजाइल में मिल सकता है, ठीक है। चार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर यहाँ पे बेंजाइल में मिल सकता है। तो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्टेबल क्या हो जाएगा, बेंजाइल हो जाएगा। उसके बाद आपका एलाइल होगा। एलाइल को किस प्रकार से बनाते हैं आप लोग, इस टाइप से C H two C H C H two इस प्रकार का एलाइल होता है, ठीक है, एलाइल ये स्टेबल होगा। उसके बाद मिथाइल, मिथाइल क्या होगा, सी एच थ्री प्लस ये आपका मिथाइल होता है, ठीक है। उसके बाद vinyl C H two double bond C H, ठीक है, ये आपका विनाइल हो गया। तो इस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा बेंजाइल, उसके बाद एलाइल, उसके बाद मिथाइल, उसके बाद सबसे कम विनाइल होता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन में पूछा गया है S N two reaction is feasible in. S N two reaction किसमें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ये आपको पूछा गया है। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताइए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ये जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये ज़्यादा फिजिबल होगा। क्यों फिजिबल होगा? क्योंकि टर्शियरी में ज़्यादा होता है, उसके बाद सेकेंडरी, उसके बाद प्राइमरी, ठीक है। और यहाँ पे जैसे कि सी एल आपको दिख रहा होगा टर्शियरी ग्रुप से जुड़ा हुआ है, तो ये टर्शियरी ज़्यादा फिजिबल होगा, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, option A. Question number 29 है, देखिए select the statement that is not true about the following resonating structure. एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिया गया है, देखिए यहाँ पे 1 2 3 स्ट्रक्चर दिया गया है, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा करेक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो एक एक स्टेटमेंट को देखिए, पहला स्टेटमेंट कहा गया है one is more stable than two, one is more stable than two, ठीक है, टू माफ कीजिएगा, one is more stable than three. C है देखिए two is more stable than three, D है देखिए structure two has fewer bond than one and two. चलिए क्वेश्चन नंबर 29 का खुद से बनाने का प्रयास कीजिए, उसके बाद बताइए कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको option C, two is more stable than three. ये जो स्ट्रक्चर है टू, ये ज़्यादा स्टेबल होगा थ्री से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे कार्बन पे है और ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है, तो यहाँ पे रह सकता है, ठीक है। यहाँ पे जबकि नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज लगा दिया है, जबकि नाइट्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, अर्थात कि टू जो होगा ये ज़्यादा स्टेबल होगा थ्री से। क्वेश्चन नंबर थर्टी की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी है among the following compound one से थ्री यहाँ पे कंपाउंड दिया गया है, the correct order of reaction with electrophilic reagent. Electrophilic reagent के साथ आपको करेक्ट ऑर्डर बताना है कि कौन सा ज़्यादा यहाँ पे रिएक्टिव होगा, उसके बाद कौन सा होगा, उसके बाद सबसे कम रिएक्टिव कौन सा होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताने के प्रयास करेंगे, ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का। तो सबसे पहले तो क्वेश्चन को समझने का प्रयास कीजिए, इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट के साथ कौन सा सबसे ज़्यादा रिएक्शन करेगा ये पूछा गया है, ठीक है। इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट में मतलब जो नेगेटिव चार्ज पर अटैक करेगा, खुद मतलब पॉजिटिव चार्ज होगा, खुद पॉजिटिव चार्ज होगा तब जाकर के नेगेटिव चार्ज पे अटैक करेगा। तो हर एक ऑप्शन को देखिए, यहाँ पे देखिए O C S three group है, अर्थात कि यहाँ पे फिर से प्लस एम इफेक्ट आपको देखने को मिल रहा है, मतलब यहाँ पे बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन आपका इलेक्ट्रॉन क्लाउड ज़्यादा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आराम से अटैक कर सकता है। तो सबसे पहला पोजीशन पे तो आपको एक नंबर मिल गया, उसके बाद दो नंबर बेंजीन रिंग है, उसके बाद तीसरा नंबर को देखते हैं। यहाँ पर तो देखिए माइनस आई इफेक्ट शो कर रहा है, अर्थात कि बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन क्लाउड अर्थात कि इलेक्ट्रॉन का संख्या को कम कर रहा है, खींच रहा है अपने तरफ, माइनस आई इफेक्ट शो कर रहा है, ठीक है। तो ये लेस रिएक्टिव होगा। तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन सा होगा, वन नंबर, उसके बाद बीच में दो नंबर आएगा, उसके बाद थ्री आएगा। तो आपका करेक्ट ऑर्डर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। एक नंबर वाला सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा, उसके बाद दो नंबर वाला, उसके बाद तीन नंबर वाला रिएक्टिव होने वाला है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का करेक्ट आंसर कौन सा होगा, option C.
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number thirty one. C H three B R plus N U minus, यहाँ पे रिएक्शन कर रहा है न्यूक्लियोफाइल, यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे C H three N U बन रहा है और बी आर यहाँ से सब्सटीट्यूट हो जा रहा है, ठीक है। न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन का ये एग्जांपल है। तो इसमें कहा गया है the decreasing order of the rate of the above reaction with nucleophile A to D, ठीक है। तो यहाँ पे बताइए कि कौन सा यहाँ पे ए नंबर में ये दिया गया है, बी नंबर में ये दिया गया है, सी नंबर में ये और डी नंबर में ये। तो करेक्ट ऑर्डर क्या होगा ए टू डी में, ठीक है, न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन का। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताइए, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। B is greater than D is greater than C is greater than A, ठीक है। बी देखिए C H three C O O minus है, उसके बाद डी नंबर होगा C H three O minus, उसके बाद सी एच ओ माइनस, उसके बाद A P H O minus, ठीक है। एक चीज़ याद रखेंगे, मोर बेसिसिटी मोर रिएक्टिविटी, जितना ज़्यादा बेसिसिटी नेचर होगा उतना ज़्यादा रिएक्टिव होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, which of the two, यहाँ पे दिया गया है, ये एक दिया गया है O two N C H two C H two O minus, और यहाँ पे दिया गया है सी एच टू, माफ कीजिएगा C H three C H two O is expected to be more stable. इसमें से कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा? एक फ्री रेडिकल है, एक कार्बन आयन है, तो इसमें से कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा वो आपको बताना है। ए नंबर, बी नंबर, या फिर दोनों ही इक्वल स्टेबल है, या फिर आपका डी ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का करेक्ट आंसर देने का प्रयास कीजिएगा सभी कोई। तो इसको स्ट्रक्चर को थोड़ा सा बना लीजिए तब आपको समझ में आएगा। जैसे कि एन ओ टू ग्रुप है इधर, उसके बाद C H two, C H two और यहाँ पे है ओ माइनस, इस प्रकार है पहला नंबर में। और दूसरा नंबर में आपका क्या है, C H three C H two O dot, ये फ्री रेडिकल है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए O two, N O two जो है ये इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये अपने तरफ इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, मतलब माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, ठीक है। माइनस आई इफेक्ट शो करेगा तो यहाँ का जो माइनस है वो यहाँ पे आपका इधर तरफ आने का कोशिश करेगा, इसीलिए वो स्टेबलाइजेशन करने का कोशिश करेगा, ठीक है, स्टेबलाइज होने का यहाँ पे प्रयास करेगा। जबकि यहाँ पे देखिए सी एच थ्री का नेचर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग का नेचर होता है, प्लस आई इफेक्ट का यहाँ पे शो करेगा, जिसके कारण एक तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है फिर से और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो ज़्यादा ये अनस्टेबल होगा, तो आपका यहाँ पे स्टेबल ज़्यादा कौन सा हो जाएगा, ए नंबर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये आपका जो है N O two C H two C H two O minus, ये ज़्यादा स्टेबल आपका होने वाला है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, उसके बाद आगे के क्वेश्चन को आगे देखेंगे। मेरे ख्याल से आज हम लोग टोटल, अ, ट्वेल्व क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं। ट्वेल्व क्वेश्चन में आपका कितना करेक्ट हुआ है जरूर से बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, और इसी प्रकार mock test आगे हम लोग करते रहेंगे। चलिए आज की इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे वीडियोस आते रहेंगे, इसीलिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रखें और अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। इस बुक का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो नीचे telegram आईडी है, उसमें आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली मुझसे WhatsApp पे भी बात कर सकते हैं।